Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. कैसे हो गाइस? बढ़िया, बिंदास। Hoping that all of you are well and taking care of yourself and your family. Guys देखो यार, ये जो पर्टिकुलर सेशन है इसमें बहुत बहुत मज़ा आने वाला है और इसमें हम बात करने वाले हैं कि भाई एटॉमिक जो रेडियस होता है, Atomic Radii जो होता है वो एक्चुअली होता क्या है, कैसे उसको डिफाइन किया जाता है और कितने प्रकार के एटॉमिक रेडियस होते हैं। सबसे पहले देखो यार, ये बात हम करते हैं कि भाई एटॉमिक रेडियस है क्या, ठीक है। तो यार सबसे पहले जो एटम है ना, हम उसको इमेजिन कर रहे हैं एक बार बोर थ्योरी के हिसाब से। बोर थ्योरी के हिसाब से हमारे पास बीच में आप सभी जानते हैं कि हमारे पास क्या है, न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के बाद इस तरह से सराउंडिंग हमारे पास क्या होते हैं, एनर्जी लेवल्स होते हैं, या इसको हम क्या बोलते हैं, शेल्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये आउटर मोस्ट शेल है, ये आउटर मोस्ट शेल मान लेते हैं, और यहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रॉन है। हमारे पास क्या है, इलेक्ट्रॉन है, कई सारे और भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो न्यूक्लियस का सेंटर है, ये जो न्यूक्लियस का सेंटर है डियर स्टूडेंट्स, यहां से लेके ये जो आउटर मोस्ट, आउटर मोस्ट जो बाउंड्री है, ये जो आउटर मोस्ट बाउंड्री है, इनके बीच में जो ये डिस्टेंस है, इनके बीच में जो ये डिस्टेंस है डियर स्टूडेंट्स, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एटॉमिक रेडियस। तो एटॉमिक रेडियस क्या हुआ, ये बात तो आप सभी को समझ में आ चुकी है। किसी एक गिवन एटम में बोर थ्योरी के हिसाब से अगर हम उसको इमेजिन करते हैं तो जो सेंटर ऑफ न्यूक्लियस होता है वहां से लेके, वहां से लेके जो हमारी वैलेंस शेल होती है उसकी जो बाउंड्री होती है, ठीक है, उनके बीच में जो डिस्टेंस होता है that is known as atomic radius. नाम से समझ में आ रहा है, रेडियस ऑफ एन एटम। तो एटम क्या होगा, एटम इस तरह से अज्यूम किया जाएगा और उस एटम के अंदर एग्जैक्टली, ठीक है। तो इसको आप जल्दी से हेडिंग लगाओ, हेडिंग लगा लो एटॉमिक रेडियस, एटॉमिक रेडियस, और इसको ड्रॉ कर लो, एटॉमिक रेडियस एंड इसको ड्रॉ कर लो, ठीक है, ओके। हाँ जी, इसको डिफाइन कर लो, क्या लिखोगे, it is the, it is the distance between, it is the distance between, it is the difference, it is the distance between center of atom, center of nucleus, it is the distance between center of nucleus, center of nucleus to the boundary of valence shell, to the boundary of valence shell, ठीक है। अब देखो डिफाइन तो कर दिया हमने, लेकिन अब अगली बात क्या होती है कि ये जो पर्टिकुलर एटॉमिक रेडियस है इसको एक्यूरेटली, प्रिसाइजली, प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो प्रैक्टिकली इसको मेजर नहीं किया जा सकता, यानी atomic radius can not be determined precisely, practically उसको प्रिसाइजली डिटरमाइन नहीं किया जा सकता।
क्यों नहीं किया जा सकता, क्या रीजन है? देखो यार, उसका रीजन ये है, पहली चीज एटम बहुत ज्यादा स्मॉल होता है, बहुत ज्यादा स्मॉल होता है, इतना छोटा होता है कि एग्जैक्टली एक्यूरेटली उसका साइज बता पाना बेहद डिफिकल्ट है। ये तो उसका पहला रीजन हुआ। सेकंड रीजन क्या होता है? सेकंड रीजन बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, आप सभी को याद होगा बोर थ्योरी के हिसाब से तो यहाँ पे एनर्जी लेवल्स हैं, शेल्स हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, लेकिन बाद में वेव मैकेनिकल मॉडल जब हमारे सामने आया तो वेव मैकेनिकल मॉडल के हिसाब से आप सभी को पता है कि हम यहाँ पे ऑर्बिट्स की बजाय ऑर्बिटल्स की बात करते हैं और हमारे पास एनर्जी लेवल्स होते हैं, बिल्कुल सही बात है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हमारे पास होता है, लेकिन अब वहां पे हम probability of finding the electron की बात करते हैं, यानी हम एक रीजन ऑफ स्पेस की बात करते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होते हैं। समझ गए? यानी एग्जैक्ट बाउंड्री हम शार्प बाउंड्रीज डिफाइन नहीं कर सकते according to the latest wave mechanical model of atom. ये सबसे बड़ा रीजन है। जब शार्प बाउंड्रीज होंगी नहीं, हो सकता है इलेक्ट्रॉन मिलने के चांस यहां तक भी बहुत ज्यादा हो, तो एटॉमिक रेडियस को एक्यूरेटली कैलकुलेट कर पाना आइसोलेटेड स्टेट में पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, प्रैक्टिकली उसको एक्यूरेटली मेजर नहीं किया जा सकता। बात समझ में आई कि एटम को क्यों, एटॉमिक रेडियस को क्यों एक्यूरेटली मेजर नहीं किया जा सकता? लिखिए सभी, देखो, it cannot be, it cannot be measured, it cannot be measured accurately, accurately by practical methods, cannot be, it cannot be measured accurately by practical methods, by practical methods, by practical methods, because, because दो पॉइंट लिख लेना, लिख लो, because size of the atom is too small, पहला reason, because size of the atom is too small. Second लिखोगे, no sharp boundary is present, no sharp boundary is present as valence shell, no sharp boundary is present as valence shell. ठीक है भाई, ओके एवरीवन। अब देखो, यानी एक इंडिविजुअल एटम की तो हम, एक इंडिविजुअल एटम अगर हमारे पास है तो ऐसे केस में हम उसमें डिटरमाइन प्रॉपरली नहीं कर पाएंगे एटॉमिक रेडियस। तो कैसे डिटरमाइन करते हैं, क्या तरीके होते हैं, फिर एटॉमिक रेडियस हम किसको बोलेंगे, क्या तरीका होगा, तो उस बारे में हम बात करते हैं। उससे पहले एवरीवन डियर स्टूडेंट्स, शायद आप देख पा रहे हो कि भाई ये हमारे पास क्या है, दिस इज आर टीटी वाली बॉल है, ठीक है। अब ये बताओ, इसके कोई भी डायमेंशंस में, इसमें रेडियस वगैरह जो भी प्रॉपर्टीज हैं हम डायरेक्टली डिटरमाइन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है ये मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट है, और ये जब मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट है तो इसकी सारी प्रॉपर्टीज हम क्लियरली डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली ये जैसे हमारे पास टीटी रैकेट है, इसके भी सारे डायमेंशंस एवरीथिंग, बिकॉज इसकी बाउंड्रीज सब कुछ प्रॉपरली डिफाइंड है। लेकिन जो माइक्रोस्कोपिक माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स होते हैं वहां पे हमारा जो क्लासिकल मैकेनिक्स होता है, ठीक है, वो फेल हो जाता है और वहां पे हमें क्या करना पड़ता है, मैकेनिकल वेव मैकेनिकल मॉडल जो है वो हमें अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। तो ये बात है। Now the point is atoms का फिर ये जो एटॉमिक रेडियस है वो कैलकुलेट कैसे किया जाएगा? देखो इंडिविजुअल एटम्स का तो कैलकुलेट हो नहीं सकता, प्रॉपरली हो नहीं सकता। तो एटम्स, मेजॉरिटी एटम्स किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं आप सभी को पता है, majority atoms exist in combined state, यानी कंबाइंड स्टेट का यूज करके, कंबाइंड स्टेट का यूज करके डियर स्टूडेंट्स, कंबाइंड स्टेट का यूज करके Atomic Radii को कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है ना। अब कंबाइंड स्टेट का मतलब क्या है, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कंबाइंड स्टेट में, जैसे कि नॉर्मली हमारे पास दो तरह की कैटेगरी के एलिमेंट्स हैं। जैसे पहली कैटेगरी हमारे पास क्या होते हैं, मेटल्स होते हैं, एक होता है हमारे पास नॉन मेटल्स। तो अगर हम बात करें कंबाइंड स्टेट में, कंबाइंड स्टेट में सबसे पहला जो हमारे सामने आएगा वो आएगा नॉन मेटल्स, ठीक है। अब अगर हम नॉन मेटल्स की बात करें डियर स्टूडेंट्स, तो नॉन मेटल्स के अंदर ये बताओ आपस में जब ये एटम्स आपस में कंबाइन करते हैं तो एटम्स कैसे कंबाइन करते हैं, याद करो, क्लोरीन क्लोरीन, ब्रोमीन ब्रोमीन, ये सब एलिमेंट्स जो है ये आपस में जब कंबाइन करते हैं तो कौन सा बॉन्ड बनाते हैं आपस में, याद करो, इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, शेयर करते हैं, इतना तो अपन ने नाइन टेंथ में पढ़ा होता है। शेयर करते हैं तो कौन सा बॉन्ड बनता है, आयनिक या कोवेलेंट? कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। कौन सा बॉन्ड बनता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे इनके कोरस्पॉन्डिंग, नॉन मेटल्स के कोरस्पॉन्डिंग जो रेडियाई आएगा, ठीक है, कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा ना, तो वहां पे जो रेडियाई डिफाइन किया जाएगा उसको बोले जाएगा डियर स्टूडेंट्स कोवेलेंट रेडियाई। क्या बोलेंगे उसको, कोवेलेंट रेडियाई। और इसको शॉर्ट में हम इस तरह से लिखेंगे, क्या लिखेंगे, R C O V, R C O V. Okay everyone, ठीक है। तो नॉन मेटल्स में हम डिफाइन करने वाले हैं कोवेलेंट रेडियाई को कंबाइंड स्टेट में। कंबाइंड स्टेट में सेकंड पॉसिबिलिटी जो होगी वो कौन सी पॉसिबिलिटी होगी डियर स्टूडेंट्स, वो होगी मेटल्स। जब मेटल्स आपस में कनेक्ट होंगे। अब मेटल्स आपस में कनेक्ट होते हैं with a special type of bond known as metallic bond. Metals के बीच में जब कनेक्शन होता है, जैसे सोडियम सोडियम, कॉपर कॉपर, इन सब के बीच में मेटालिक बॉन्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेडियाई होगा, यहाँ पे जो रेडियाई होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, that is known as metallic radii. ठीक है भाई, लिख लेना सारा का सारा, ये सारा का सारा प्रॉपरली लिखना डियर स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आ जाएगा आर एम, <clears throat> ऐसे लिख देंगे इसको, बात समझ में आई सभी को। अच्छा जी, थर्ड पॉसिबिलिटी होती है, थर्ड पॉसिबिलिटी होती है नोबल गैसेस में, नोबल गैसेस की अगर मैं बात करूं तो यहां पे क्या होता है, यहां पे जो रेडियाई होता है उसको बोला जाता है, यहां पे उसको बोला जाता है वॉन्डरवॉल्स रेडियाई या रेडियस, और इसको हम इस तरीके से लिखते हैं आर वी डी डब्ल्यू। कैसे लिखते हैं इसको? R V D W, van der Waals, ठीक है। अच्छा, ये नोबल गैसेस जो होती हैं, अभी देखो ये नोबल गैसेस जो होती हैं ये कंबाइंड स्टेट में होंगी या नहीं होंगी, ये आपको सोचना है, ये आगे हम देखेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे नोबल गैसेस कंबाइंड स्टेट में है या नहीं है वो हम बाद में देखेंगे, लेकिन हाँ नॉन मेटल्स कंबाइंड में होंगे, मेटल्स कंबाइंड में होंगे, और इसके बेसिस पे हमारे पास जो रेडियाई आएंगे वो कोवेलेंट रेडियाई आएंगे और मेटेलिक रेडियाई आएंगे, ठीक है। तो एटॉमिक रेडियस के लिए जो टर्म यूज की जाएंगी डियर स्टूडेंट्स, वो मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, वो mainly covalent and metallic radii use होगा। ये जो वॉन्डरवॉल रेडियाई है ये एक्चुअली एक स्पेशल केस है, लेकिन आपको बाद में पता लगेगा कि जो नोबल गैसेस हैं ये कंबाइंड स्टेट में नहीं एग्जिस्ट करती, ठीक है। क्यों नहीं एग्जिस्ट करती भाई? नोबल हैं, योगीज हैं ये, समझ रहे हो ना, इनकी ऑक्टेट ऑलरेडी कंप्लीट है, तो ये आइसोलेटेड फॉर्म में होते हैं, है ना। तो तीन तरह के आपको पता लग गया कि भाई कोवेलेंट है, मेटेलिक है एंड वॉन्डरवॉल है। अब हम एक एक करके समझने वाले हैं कि यार इनकी फील लेने वाले हैं कि असल में ये हैं तो हैं क्या, ठीक है। So let us try to understand each of one carefully. तो अब मैं यहाँ पे आपके सामने तीन कैटेगरीज बना रहा हूँ, तीन कैटेगरीज में मैंने इसको डिवाइड कर दिया। पहला हमारे पास नॉन मेटल्स है, फिर हमारे पास मेटल्स है, और फिर हम नोबल गैसेस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। नॉन मेटल में we have taken example of chlorine molecule Cl2, ठीक है। Cl2 में दोनों एलिमेंट जो है ना वो Cl Cl ले लिए, ठीक है, जिनने आपस में इलेक्ट्रॉन क्या किया, शेयर किया, कोवेलेंट बॉन्ड बनाया। जब वो इलेक्ट्रॉन को आपस में शेयर करेंगे डियर स्टूडेंट्स तो क्या होगा, एटम्स में एक तरह से इंटरपेनिट्रेशन होगा, यानी वो एक दूसरे के थोड़ा क्लोज आ जाएंगे। वही यहाँ पे शो किया हुआ है, ध्यान से देखो इनके बीच में, एटम्स के बीच में क्या हो रहा है, पेनिट्रेशन हो रहा है, ठीक है ना। अब इनके बीच में ध्यान से देखो सभी के सभी, ये जो दोनों, ये जो दोनों एटम्स हैं, ध्यान देना सभी के सभी, ये जो दोनों एटम्स हैं, इन एटम्स के जो न्यूक्लियाई हैं, इनके बीच में जो डिस्टेंस आप सभी को दिखाई दे रहा है, ये जो डिस्टेंस है ये कौन सा डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस। क्या बोलेंगे इसको, इंटर मॉलिक्यूलर डिस्टेंस भी बोल सकते, इंटर न्यूक्लियर बोलेंगे इसको इनफैक्ट, ठीक है ना। It should be, it is inter nuclear distance, ठीक है, it is inter nuclear distance. Okay everyone. अब यहाँ पे ये जो है this is inter nuclear distance. और अब अगली चीज, अब इसमें कोवेलेंट रेडियाई क्या होगा, तो इसके लिए अब कोवेलेंट रेडियाई कैसे डिफाइन किया जाता है, चलिए देखते हैं। यस, Covalent radii. तो यहाँ पे कोवेलेंट रेडियाई कितना होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक, अगर मैं आपको डिफाइन करूं तो यहाँ से लेके यहाँ तक, ये जो है इतना सा, ठीक है, एग्जैक्टली यहाँ से बिल्कुल बीच वाली लाइन से अगर हम देखें तो, ठीक है, तो ये हमारे पास, यानी अगर मैं बात करूं ये जो आर कोवेलेंट है ये क्या हो जाएगा, this is equal to D by two, this is equal to D by two, बस इतनी सी बात है, ठीक है। अब यहाँ पे अपने को किसी भी नॉन मेटल का, किसी भी नॉन मेटल का अगर मुझे कोवेलेंट रेडियाई चाहिए, किसी भी नॉन मेटल का अगर मुझे कोवेलेंट रेडियाई चाहिए, याद रखना वहां पे दोनों एटम सेम होने चाहिए, वहां पे दोनों एटम क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। जैसे hydrogen hydrogen, chlorine chlorine, bromine bromine, iodine iodine same होने चाहिए। अगर वो अलग हो जाएंगे, अगर वो अलग हो जाएंगे तो इस तरीके से फिर हम नहीं निकाल पाएंगे। अलग होने के बाद there will be a different formula, वो हमारे आउट ऑफ स्कोप है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे सिंपल इसको डिफाइन कर लो। जब एक कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे, कोवेलेंट बॉन्ड बनाने के बाद इनका जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है उसका जो हाफ होता है उसको हम बोलते हैं कोवेलेंट रेडियाई। तो सभी इसको ड्रॉ कर लो और एक लाइन लिख लो, एक लाइन लिखो जल्दी से, लिखो it is half of the, it is half of the, it is half of the, it is half of the shortest internuclear distance, it is half of the shortest internuclear distance, short half of the shortest internuclear distance between, between internuclear distance between मत लिखो, लिखो in homodiatomic molecule, in in homodiatomic molecule। Homo का मतलब दोनों के दोनों सेम होने चाहिए, और होमोडायटॉमिक मॉलिक्यूल के अंदर जो बीच में डिस्टेंस आया उस डिस्टेंस का हाफ है ये, ठीक है भाई। तो ये हो गया हमारा कोवेलेंट रेडियाई, है ना। अब जैसे फॉर एग्जांपल एक छोटा सा क्वेश्चन आप सभी के लिए है, क्या है, हाइड्रोजन में मान लो ये इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस हाइड्रोजन में, इन हाइड्रोजन अगर हमें डी की वैल्यू दे दी मान लो 74 पिकोमीटर, पिकोमीटर पता है कितना होता है? हाँ भाई ठिल्लू जल्दी बताओ पिकोमीटर कितना होता है? 10 की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर्स, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर्स, ठीक है। तो अगर हाइड्रोजन में इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस की वैल्यू दी हुई है तो क्या आप कोवेलेंट रेडियाई खट से बता सकते हो? छोटी सी बात है, 2 से डिवाइड कर दो भाई, 37 आ जाएगा, 37 पिकोमीटर आ जाएगा। तो अगर हमें इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस दिया हुआ है तो हम उससे ये निकाल सकते हैं कोवेलेंट रेडियाई, और अगर हमें कोवेलेंट रेडियाई दिया हुआ है तो हम इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस भी बता सकते हैं। Got it? चलो भाई, अब उसके बाद हम बात करते हैं किसके बारे में, लेट्स टॉक अबाउट मेटल्स। देखो यहाँ पे मेटल्स मेटल्स में जो बॉन्ड बनता है उसको बोला जाता है मेटेलिक बॉन्ड, ठीक है। मेटल मेटल्स में जब मेटल के एटम्स आपस में कनेक्टेड होते हैं, जैसे कि सोडियम मेटल हमने लिया, ये दोनों सोडियम के मेटल हैं, मेटल के एटम है, और यहाँ पे ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है। अगर तुम ध्यान से देखो तो ये जो एलिमेंट, ये जो एटम्स है ना, एक दूसरे में पेनिट्रेट नहीं करते, ये आपस में पेनिट्रेट नहीं करते, ठीक है। होता क्या है कि ये जो आपको सभी को दिखाई दे रहा है कि ये आपस में कनेक्टेड होते हैं और इनका जो ये सरफेस होता है ना, ये जो रीजन होता है यहाँ पे चारों तरफ क्या होता है, थिन फिल्म ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। चारों तरफ क्या होता है, थिन फिल्म ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो ये जो जैसे मैंने रेड दिखा रखा है, बेसिकली इनको तुम इलेक्ट्रॉन्स कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। तो होता क्या है, आप इसको इस तरीके से इमेजिन कर सकते हो कि ये जो प्लस प्लस है वो कुछ यहाँ है, एटम्स यहाँ है, ठीक है, मतलब एटम का जो ये हमारे पास न्यूक्लियस है ये बीच में है, और उसके आसपास क्या है, फिल्म बनी हुई है। फिल्म बनी हुई है, किस चीज़ की फिल्म बनी हुई है, ये जो आपको रेड दिखाई दे रहा है, ऐसे ऐसे ना जाने कितने एटम्स हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, these are actually, this is electron cloud, ये सारा इलेक्ट्रॉन क्लाउड है अगर हम बात करें तो, ठीक है। तो मेटेलिक बॉन्ड को वैसे अलग से भी स्टडी किया जाता है, यानी यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे शेयरिंग नहीं होती, पेनिट्रेशन नहीं होता। अब यहाँ पे पेनिट्रेशन नहीं होता तो तुम खुद ही बताओ कि भाई यहाँ पे अगर हम यहाँ पे अगर हम इन दोनों के बीच में इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस की बात करेंगे तो ये डिस्टेंस कम आएगा या ज्यादा आएगा, तुम खुद ही बताओ। ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस क्या आएगा, ज्यादा आएगा, ठीक है। अब इस डिस्टेंस का जो हाफ होता है वो होता है मेटेलिक Radii. तो मेटेलिक Radii क्या होगा, होगा तो ये भी डी बाई टू, यानी जो शॉर्टेस्ट इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस होता है दो एटम्स में, शॉर्टेस्ट इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस जो होता है एटम्स में, उसका जो हाफ होता है डियर स्टूडेंट, उसका जो हाफ वैल्यू होता है उसको हम क्या बोलते हैं, Atomic Radii. क्या बोलते हैं उसको, Atomic Radii. Radii तो हमेशा यार पूरे उसका हाफ ही होगा ना, तो इसको भी हल्का सा डिफाइन कर लो, जल्दी से लिखो, लिखो it is half of the internuclear distance, it is half of the internuclear distance between, between it is half of the internuclear distance between, between bonded atoms, between bonded atoms, between bonded atoms which are joined, which are joined by, which are joined by thin film of electrons, which are joined by thin film of electrons.
which are joined by thin film of electrons. ठीक है, अब देखो सभी के सभी, अब हम बात करते हैं नोबल गैसेस के बारे में। नोबल गैसेस में जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास जीनॉन जीनॉन है, तो नोबल गैसेस के अंदर क्या होगा, वो आपस में कंबाइन नॉर्मल कंडीशंस में नहीं हो पाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल जीनॉन के दो एटम्स हैं, है ना, तो ये जितनी नियरर नियरर पोजीशन पे जितना पास आ सकते हैं, एज्यूम कर लिया हमने, वो आ गए। ठीक है, यानी इसके नज़दीक ये नहीं आ पा रहे, कंबाइन नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि इनमें रिपल्शंस हो जाते हैं। तो ये इनके बीच में एक मिनिमम वैल्यू मतलब मिनिमम डिस्टेंस आ चुका है। इससे अगर ये दूर जाते हैं, यानी फॉर एग्जांपल मतलब ये इनका फाइनल मिनिमम डिस्टेंस है, ठीक है, जिसमें ये स्टेबल होते हैं, तो वो मिनिमम डिस्टेंस इनका आ चुका है। एक तरह से अगर हम एक टर्म यूज़ करते हैं ना, इक्विलिब्रियम टाइप से एक टर्म यूज़ करते हैं कि फाइनली ये यहाँ पे आ गए, बस वही रुक गए। ठीक है, तो ये फाइनल स्टेट है इनकी, है ना, ये कंबाइंड तो होंगे नहीं। ठीक है, तो सबसे बड़ी बात तो इसके अंदर ये है कि एटम्स जो है ना, ये they are in the non bonded state. Atoms किस स्टेट में है? नॉन बॉन्डेड स्टेट में है। ठीक है, तो अगर इनर्ट गैसेस की बात करें या नोबल गैसेस की बात करें तो उनके जो एटम्स होते हैं वो नॉन बॉन्डेड स्टेट में होते हैं। ठीक है, अब इस नॉन बॉन्डेड स्टेट में अगर हम बात करें तो इनके बीच में इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस सभी देख सकते हो कि भाई ये हो गया इसका इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, और इस इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस का जो हाफ होगा, ये जो हाफ होगा यहां तक, ठीक है, ये जो हाफ होगा ये हमारा क्या होगा, this is actually different colour use करते हैं, कलर क्या वाइट यूज कर लेते हैं। ये हमारे लिए, ये जो होगा यहाँ से लेके यहाँ तक डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे लिए है R V D W, van der Waals radii. समझ रहे हो ना? तो भाई नोबल गैसेस के अंदर जो यहाँ पे दो एटम्स हैं ये नॉन बॉन्डेड स्टेट में है, बॉन्ड नहीं बना रखा है इनमें, कुछ शेयरिंग वेयरिंग नहीं हो रखी, लेकिन जितना करीब आ सकते थे आ चुके हैं। ठीक है, लेकिन करीब आके भी ये दूर हैं, थोड़े से मजबूर हैं। ठीक है, ये बहुत करीब नहीं आ सकते क्योंकि बहुत करीब आके कोई फायदा नहीं है। ठीक है ना, तो वही मैंने बताया ना, इनके अंदर पूरा योगी वाले जो जेन्युइन योगी होते हैं उनके एट्रीब्यूट्स इनके अंदर है, as you can clearly see. तो यहाँ पे जो आर वॉन्डर वॉल है वो क्लियरली डी बाई टू हो जाएगा। Again R V D W is equal to D by two. अब ये डी चेंज हो रहा है, आप सभी देख रहे हो कि यहाँ पे डी सबसे ज्यादा कहाँ है, सबसे ज्यादा डिस्टेंस एटम्स में किधर है, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस मैक्सिमम किसमें होगा, इनर्ट गैसेस में सबसे ज्यादा होगा। ठीक है, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, फिर इससे कम होगा, और यहाँ पे डिस्टेंस और कम होगा। तो अगर सिमिलर एटम्स की बात करें, सिमिलर एटम्स की बात करें, यहाँ पे हम डायरेक्टली इनमें कंपैरिजन नहीं कर रहे, लेकिन अगर हम सिमिलर एटम्स की बात करें डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे ये जो आर वॉन्डर वॉल है it is greater than R metallic and greater than Are covalent सबसे कम इसमें होता है आर कोवेलेंट, ठीक है। अब एक और चीज मैं आपको इससे रिलेटेड बताने वाला हूं, नोबल गैस से रिलेटेड, नोबल गैस के अलावा एक और चीज, ठीक है। तो देखो जब जब Atomic Radii की बात आएगी तो Atomic Radii की बात आते ही नॉन मेटल और मेटल वाला यानी मेटेलिक रेडियाई या कोवेलेंट रेडियाई की बात आएगी। अगर बोल दिया गया ब्रोमीन का, मान लो बोल दिया ब्रोमीन का Atomic Radii, तो ब्रोमीन का क्या मानोगे? ब्रोमीन क्या होता है? नॉन मेटल होता है ना, उधर हेलोजन नॉन मेटल होते हैं, तो उसका क्या माना जाएगा? Covalent radii. अगर हमारे सामने आ जाएगा मान लो कॉपर, कॉपर का Atomic Radii, तो कॉपर मतलब क्या कहना चाह रहा है वो? कॉपर का मतलब कहना चाह रहा है कि भाई मेटेलिक रेडियाई है। यानी अगर हमारे सामने Atomic Radii आया तो नॉर्मली दो टर्म्स यूज होंगे, दो टर्म्स कौन कौन से? एक तो ये हमारा कोवेलेंट और एक होगा हमारे पास मेटेलिक। ये जो वॉन्डरवॉल रेडियाई होता है इसका एक्चुअली हम नॉर्मल Atomic Radii से कंपैरिजन करना वैलिड नहीं है। वैलिड नहीं है मतलब इट इज नॉट, मतलब correct, it is not the right thing to do, ठीक है। एनसीईआरटी में भी एक बात बोली गई है कि जो नोबल गैसेस का रेडियाई होता है ऑब्वियसली वो बाकी सबके कॉरस्पॉन्डिंगली काफी ह्यूज होगा, यानी रिस्पेक्टिव पीरियड्स में, रिस्पेक्टिव पीरियड्स में जो नोबल गैसेस हैं उनके जो रेडियाई होते हैं वॉन्डरवॉल रेडियाई वो मैक्सिमम होते हैं, पर वो वॉन्डरवॉल रेडियाई है, वो नॉर्मल रेडियाई नहीं है, क्योंकि ये यार ये कंबाइंड स्टेट में है और ये नॉन बॉन्डेड स्टेट में है, तो कंपैरिजन फेयर नहीं है, ठीक है ना। So comparing noble gases with the normal metals and non metals is not fair because they are not in the combined state whereas these are in the combined state. Got it? ठीक है, तो ये पॉइंट भी लिख लो, ये लिखा हुआ है एनसीईआरटी में भी कि कंपैरिजन नहीं, कंपैरिजन से पहले लिखो कि, अ, noble gases, noble gases have highest radii, noble gases have highest radii, highest radii in their, ये सारा नोट कर लेना जो भी यहाँ पे लिखवाया है ना, highest radii in their respective periods, highest radii in their respective periods because it is van der Waal, because it is van der Waal, ठीक है, because it is van der Waal and they are in non-bonded state, and they are in non-bonded state, and they are in non-bonded state, they are in non-bonded state. ठीक है भाई, भटकती आत्माओं, है ना। अगला पॉइंट क्या लिखोगे? It is not fair to compare, it is not fair to compare radii of noble gases, it is not fair to compare radii of noble gases, radii of noble gases with the radii of noble gases with the, with the With the क्या radii of noble gases with hmm, with covalent और metallic radii, with covalent और covalent slash metallic radii, covalent slash metallic radii of the bonded atoms, covalent slash metallic radii of the bonded atoms, of the bonded atoms. Understood? Okay, ये बात है। अब देखो ये जो हमारे पास वॉन्डरवॉल रेडियाई होता है ये मॉलिक्यूल्स के लिए भी डिफाइन होता है। ये चीज मैं आप सभी को एक और बता रहा हूं, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास ये रहा chlorine in the combined state, ये रहे क्लोरीन का मॉलिक्यूल Cl2। अब ये रहा Cl2 का एक और मॉलिक्यूल, ठीक है, और हम यहाँ पे एज्यूम कर रहे हैं, क्या एज्यूम कर रहे हैं कि Cl2 यहाँ पे कौन सी स्टेट में लाई कर रहा है, सॉलिड स्टेट में लाई कर रहा है, क्योंकि ये सॉलिड के लिए ही डिफाइन होता है, ठीक है, डिफाइन किया हुआ है भाई सॉलिड के लिए ही, है ना। तो सॉलिड, सॉलिड के लिए क्यों डिफाइन किया, इसका भी लॉजिक है। सॉलिड के लिए इसलिए डिफाइन किया हुआ है क्योंकि सॉलिड में ये जो मॉलिक्यूल्स होंगे they will be closest to each other, जितना क्लोज आ सकते हैं उतना क्लोज होंगे। इसके बाद लिक्विड और गैस में तो वैसे ही बहुत ज्यादा दूर चले जाएँगे, ठीक है। तो मिनिमम डिस्टेंस को डिफाइन करने के लिए यहाँ पे सॉलिड स्टेट लिया जाता है, ठीक है ना। अब देखो ये डिफरेंट मॉलिक्यूल्स है, ये अलग मॉलिक्यूल है, ये अलग मॉलिक्यूल है। अगेन ये आपस में बॉन्डेड स्टेट में है या नॉन बॉन्डेड स्टेट में? ऑब्वियसली ये दोनों तो आपस में बॉन्डेड है नहीं, लेकिन जितना करीब ये आ सकते थे उतना करीब ये आ चुके हैं, ये हम एज्यूम कर रहे हैं। अब इनके जो नियरेस्ट, ध्यान देना सभी के सभी, इनके जो नियरेस्ट एटम्स हैं, जैसे कि ये chlorine atom, this one and this one, these are the nearest, nearest chlorine atoms. इनके बीच में जो डिस्टेंस होगा, ये और ये, इनके बीच में जो नियरेस्ट डिस्टेंस है डियर स्टूडेंट्स, ये हो गया डी, और ये जो डी डिस्टेंस है वॉन्डरवॉल रेडियाई, इसी का क्या होगा आप सभी समझ सकते हो, वो इसी का क्या होगा, हाफ होगा, ठीक है। इसी का हाफ जो है वो हमारा हो जाएगा R V D W is equal to D by two, ठीक है। तो दूसरा डिफाइन करने का तरीका क्या हो जाएगा, इसमें भी नॉन बॉन्डेड है, पहले नोबल गैसेस में भी क्या थे, नॉन बॉन्डेड थे, पर यहाँ पे डिफरेंट मॉलिक्यूल्स हैं, वहाँ एटम्स थे, ये डिफरेंस है, ठीक है ना। तो लिख लो, लिख लो, it is also, it is also defined for, it is also defined for molecules in, it is also defined for molecules in, it is also defined for molecules in non-bonded state, non-bonded state, in non-bonded state, it is also defined for molecules in non-bonded state, bracket में लिख लेना सॉलिड, ब्रैकेट में लिख लेना सॉलिड, जब सॉलिड होंगे तब, ठीक है।
ओके, तो ऐसे केस में क्या होता है, it is half of the, it is half of the internuclear distance between the closest atoms. It is half of the internuclear distance between the closest atoms between the molecules. ठीक है, तो जो मॉलिक्यूल्स के बीच में, इसको डिफाइन करने का मतलब पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप समझ जाओ कि ये जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस आया क्लोजेस्ट एटम्स में, उन एटम्स का डिस्टेंस का हाफ यहाँ पे आप सभी को दिया हुआ है, हाफ आपको दिया हुआ है। वॉन्डरवॉल रेडियाई का यहाँ सिग्निफिकेंस क्या है, क्या सिग्निफिकेंस हमें ये बता रहा है? तो यार देखो, मैं आप सभी को बता रहा हूँ, वॉन्डरवॉल रेडियाई जो होता है ना, ये सिग्निफाई करता है एक एटम के कंप्लीट साइज को, कंप्लीट साइज को। जैसे अगर तुम देखो तो कोवेलेंट रेडियाई जो है ना, जैसे ये अब फील आएगी, ये थोड़ी गहरी बात है, ठीक है, समझ लेना। देखो कोवेलेंट रेडियाई ना, ये अपने को एटम के पूरे साइज की फील नहीं देता। जैसे यहाँ पे ये यहीं तक ही तो है, अगर तुम इसको देखोगे तो यहाँ से लेके ये देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक ही तो आया, मिड तक आया। अब इससे अगर मैं एक सर्कल बनाऊंगा, अगर तुम देखोगे, इसको अब ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, पर अगर तुम देखोगे तो रियल एटम के साइज से क्या पड़ा है, छोटा है। अगर तुम उसको देखोगे तो दैट विल बी स्मॉलर, ठीक है। और यहाँ पे वॉन्डरवॉल रेडियाई से अगर तुम बनाओगे ना इसका ओवरऑल साइज, तो इसका जो पूरा एटम का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है, यानी जिस रीजन में वो पूरा स्प्रेड होगा एक तरह से, जहां पे मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स लाई करेंगे, उस पूरे एटम के कंप्लीट साइज के बारे में हमें आइडिया देता है, ठीक है। तो वॉन्डरवॉल रेडियाई हमें किस बारे में इंफॉर्मेशन देता है, ये किसी एक एटम के पूरे एटम के साइज के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है। लेकिन कोवेलेंट रेडियाई वगैरह उससे रिलेटिवली क्या होते हैं, कम होते हैं, तो कंबाइंड हो जाते हैं, पेनिट्रेशन हो जाता है, तो इस कारण ये हमें एग्जैक्ट आइडिया नहीं देता। नहीं तो कहीं होगा दिमाग में आ जाता होगा सर कोवेलेंट का समझ में आ रहा है कि भाई क्या डिफाइन किया, मेटेलिक का भी समझ में आ रहा है, वॉन्डरवॉल का कईयों को सिग्निफिकेंस समझ में नहीं आता। तो वॉन्डरवॉल हमें कंप्लीट मतलब एक तरह से स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस के बारे में अंदाजा देता है। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये करीब आए, इसके पास क्यों नहीं आए ये, इसके फर्दर पास इसलिए नहीं आए क्योंकि एटम्स के बीच में, इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्शंस हो रहे हैं, समझ रहे हो ना, इसलिए तो इससे करीब नहीं आए। तो इसीलिए हमें अब जब ये करीब आ जाते हैं, जैसे कोवेलेंट में ये करीब आ गए और ये आपस में पेनिट्रेट हो गए क्योंकि इनने इलेक्ट्रॉन शेयर किया, ठीक है, तो इससे हमें एग्जैक्ट आइडिया थोड़ी ना लगा कि वो एटम का साइज जो है वो साइज कितना है। बात समझ में आई क्या? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत स्टूडेंट्स को इस बात की क्लैरिटी नहीं होती कि वॉन्डरवॉल रेडियाई क्या है, वो रट लेते हैं, वो दैट इज फाइन, लेकिन उसका फंडा क्या है, ये हमें क्या बता रहा है, ये हमें पूरे एटम के साइज के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दे रहा है, एक्चुअल साइज के बारे में, ठीक है। तो इसके बारे में आप लिख लो जल्दी से, क्या लिखोगे, इसको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है छोटी सी चीज को, क्या लिखोगे, लिखो van der Waals radii, van der Waals radii gives us, van der Waals radii gives us Van der Waals radii gives us an idea about, van der Waals radii gives us an idea about overall size of an atom, gives us an idea about overall size of the atom. Van der Waals radii gives us an idea about overall size of an atom, ठीक है, including its valence shell, including its valence shell in non-bonded situation, including its valence shell in non-bonded situation, non-bonded bonded situation. देखिए गाइस, एक फॉर्मूला होता है, ये हमारे मतलब सिलेबस में नहीं है, इससे क्वेश्चन नहीं आता है, बट नॉलेज के लिए बस मैं आपको थोड़ा सा बता रहा हूँ। ये जो फॉर्मूला होता है इसका नाम आप सभी देख रहे होगे, इसका नाम है श्मेकर स्टीवेंसन फॉर्मूला। ये जो श्मेकर स्टीवेंसन फॉर्मूला है, मैं हल्का सा आपको आइडिया देता हूं ताकि जो आप में से भटकती आत्माएं हैं, परेशान आत्माएं हैं, उनको बस पता लग जाए कि हाँ भाई ऐसा कुछ होता है, ठीक है। देखो यार, इसमें क्या होता है कि अगर एटम्स डिफरेंट है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक एटम ए है और एक एटम हमारे पास बी है, ठीक है, दोनों एटम्स अब एक जैसे नहीं है, अलग अलग एटम्स हैं, ठीक है। और अगर ये अलग अलग एटम्स हैं तो इनके बीच में जो ये डिस्टेंस आएगा, आप सभी समझ रहे हो, यहाँ पे एक पॉइंट है और ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक अगर हम देखेंगे तो ये हमारे पास इतना आ जाएगा आर ए, ठीक है, और इसके जो न्यूक्लियस है और उससे यहाँ तक का जो ये डिस्टेंस आएगा ये आ जाएगा आर बी। ये तो क्लियर है सभी को कि भाई ये आर ए इस पर्टिकुलर ए एटम का कोवेलेंट Radii है और आर बी इस बी एटम का कोवेलेंट Radii है, ठीक है। अब, अब हमें अगर इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस डी देखना है, अगर हमें इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस डी, डी देखना है, ठीक है, तो डी को रफ, रफली तो हम बोल देते हैं R A plus R B के इक्वल। रफली हम क्या बोल देते हैं, R A plus R B के इक्वल, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली अगर हम बात करें तो it is equal to R A plus R B, दिख ही रहा है आपको, दोनों को ऐड कर दो। लेकिन एक्चुअली इसके लिए एक फॉर्मूला दिया गया, जो फॉर्मूला दिया गया स्मेकर स्टीवेंसन फॉर्मूला। इस फॉर्मूले के हिसाब से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का जो डिफरेंस होता है डियर स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का जो डिफरेंस होता है उसका भी ध्यान रखा गया। तो यहाँ पे जो डी का फॉर्मूला दिया गया वो दिया गया R A plus R B, इससे थोड़ा सा कम होगा, इससे थोड़ा सा कम होगा, ये होता है डियर स्टूडेंट्स वो फॉर्मूला, ठीक है। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी अभी आपको बताई नहीं गई है, पढ़ाई नहीं गई है, ठीक है। तो जब पढ़ाई जाएगी तब आप समझ सकते हो कि इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी क्या होती है और ये डेल्टा ई एन क्या है। तो देखो आर ए आर बी आप समझ रहे हो, डेल्टा ई एन क्या है, ये इन दोनों एटम्स का इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस है, ए और बी एटम का इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस है, ये उसका मॉड है, यानी यहाँ पे it will always be positive, ठीक है ना, it will always be positive multiply by point zero nine. और ये आर ए आर बी हमें किस में लेना होगा, ये एंगस्ट्रॉम में ही लेना होगा, आर ए आर बी हमें एंगस्ट्रॉम में ही लेना होगा। तो कभी कहीं पे आपको किसी में दिख जाए तो आप बस, आपको बस पता होना चाहिए कि हाँ यार ऐसा कुछ था, ठीक है। लेकिन अगेन ये चीज़ काम की हमारे बिल्कुल भी नहीं है। Okay, so don't worry about this. And guys यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो ये एटम्स हैं, जैसे सोडियम एटम्स हैं, I think इसको देख के आप फील कर सकते हो कि जो मेटेलिक रेडियाई है वो क्या होगा, देख सकते हो, हाँ ये मेटेलिक रेडियाई है, ठीक है। और यहाँ देखो ये कंबाइंड स्टेट में दोनों सीएल, तो ये वाला कौन सा रेडियाई होगा हमारे पास, यस डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास होता है, ये हमारे पास कोवेलेंट रेडियाई है, यहाँ पे हमारे पास मेटेलिक रेडियाई है, ठीक है। अब देखो, अब अगली चीज जो आप सभी के साथ शेयर होने वाली है, जल्दी से ही होगी, नेक्स्ट सेशन में ही होगी, वो होगी आयनिक Radii. Ionic Radii मतलब आयंस का जो रेडियाई होगा, और आयंस का रेडियाई भी हम कंबाइंड स्टेट में ही डिफाइन कर सकते हैं। तो जैसे हमारे पास NaCl है, जो हमारा नमक होता है उसके क्रिस्टल है, तो NaCl में ये Na plus है ये जो दिख रहा है, और ये Cl minus आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो RNA है ये आप सभी समझ ही रहे हो, ये हम, ये हमारा आयनिक रेडियाई है Na plus का, और ये RCl minus हमारे एनायन का एनायनिक रेडियाई है, ठीक है। तो यहाँ पे आयनिक Radii, आयन, आयनिक रेडियस है। ओके एवरीवन, तो आयनिक रेडियस भी डिटरमाइन करने के लिए कंबाइंड स्टेट ही काम आती है। जब आयंस आपस में कंबाइन करके क्रिस्टल फॉर्म करते हैं, आयंस आपस में कंबाइन करके क्रिस्टल फॉर्म करते हैं, वैसे हम Atomic Radii डिटरमाइन करते हैं। तो वो भी साथ साथ लिख ही लो, अच्छा रहेगा, लिख लो Atomic Radii, Atomic Radii यानी आयंस के जो रेडियाई हैं, लिख लो ionic radii can also be determined, ionic radii can also be determined, ionic radii can also be determined by using, by using, by using combined form, by using combined form of the ions, by using combined form of the ions. इसको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है सच, ठीक है। Combined form of the ions करना चाहो तो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ भाई एवरीवन, सभी के सभी एटॉमिक रेडियस क्या होता है पता लगा, लेकिन हम उसको प्रैक्टिकली डिटरमाइन नहीं कर सकते, एक्यूरेटली डिटरमाइन नहीं कर सकते। कंबाइंड स्टेट में अगर हम बात करें तो यहाँ पे नॉन मेटल, मेटल, अच्छा अब देखो कंबाइंड स्टेट में मतलब ये मैंने थोड़ा इसमें गलती हो गई, इसको आप करेक्ट कर लेना। वैसे तो मैंने बार में बता ही दिया था कि यहाँ पे कंबाइंड स्टेट में ये नहीं होगा, ठीक है, ये अलग से होगा। तो कंबाइंड स्टेट में मतलब ये डिफाइन करने के लिए था कि हाँ भाई अगर हम इस पॉसिबिलिटी को कंसिडर करें तो, पर नोबल गैसेस में कंबाइंड स्टेट होता है या नहीं होता है? नहीं होता है, ठीक है। तो कंबाइंड स्टेट में हमारे पास नॉन मेटल मिलेगा, मेटल मिलेगा, नॉन मेटल से कोवेलेंट रेडियाई आएगा, मेटल से हमारे पास मेटेलिक रेडियाई आएगा। ये कंबाइंड स्टेट में नहीं होता, तो यहाँ पे क्रॉस कर लेना, नोट्स में यहाँ क्रॉस जरूर कर लेना, ठीक है, ये कंबाइंड स्टेट में नहीं होता है। और इसके बाद होपिंग that आप सभी को बिल्कुल फील आ गई होगी हर चीज़ की कि कोवेलेंट रेडियाई क्या है, मेटेलिक रेडियाई क्या है। इसके लिए देखो मेटेलिक बॉन्ड की पूरी फील आनी चाहिए, लेकिन ठीक है बेसिक आप इतना समझो कि ये एटम्स हैं, बॉल्स हैं, बॉल्स आपस में बिल्कुल टच हुई हुई हैं और उन, उनका जो फिल्म है उनके आसपास इलेक्ट्रॉन क्लाउड है। किसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड है? इलेक्ट्रॉन्स का इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्लाउड है पूरा आसपास, सब जगह ऐसे ही, ऐसे बहुत सारे एटम्स हैं, ठीक है ना। और उसके बाद नोबल गैसेस के अंदर क्या होता है वो हमने देखा, और इसलिए नोबल गैसेस का जो रेडियाई होता है वो मैक्सिमम होता है। ये वॉन्डरवॉल रेडियाई की फील आपको इससे जरूर आई होगी कि हमें ये पूरे एटम का, पूरे एटम का एक तरह से स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस के बारे में अंदाजा देता है कि भाई कहां तक एटम, एटम का एक तरह से प्रभावी क्षेत्र कौन कौन सा है, ठीक है, पूरा स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस एटम का क्या है वो हमें इस बारे में इंफॉर्मेशन करता है। और फिर बाकी सब बातें हमने कर ही ली है, कर ही ली है। उसके अलावा हमने श्मेकर स्टीवेंसन फार्मूला के बारे में भी जाना, जिसमें इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का फैक्टर आता है, डेल्टा ई एन मतलब डिफरेंस बिटवीन इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी। लेकिन ये चीज काम की हमारे नहीं है, बस नॉलेज के लिए आप सभी को बता दिया है। Okay guys, so hoping that ये सेशन आप सभी के लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा एंड आप Inorganic Chemistry को जरूर समझ पा रहे होगे। आप सभी को जरूर समझ में आया होगा कि Inorganic Chemistry एक एक्सेप्शन नहीं है, बहुत ही लॉजिकल चीज है। चलिए गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and love you all.